साथे में एक नया फर्मान आया है कि कावड यात्रा के रास्ते में जितने भी फल सबजी बेचने वाली रहडिया हैं, स्टॉल्ज हैं या धाबे रेस्टॉरॉंज हैं ये खाने के धाबे हैं तमाम लोगों को अपना नाम बोर्ड पर लिखना होगा इसके पीछे की मंशा बड़ी सपश्ट है आप समझ गए होंगे हिंदू कौन है, मुसल्मान कौन है, हो सकता है इसमें जाती भी हो, मंशा में इनके मंशा में ये हो सकता है कि कहीं दलित तो नहीं है, ये सब हो सकता है, बिलकुल संभव है, लेकिन हमने इसका कल जब विरोध क देखा हुआ है, इसका मालिक क्या हिंदू है, मुसल्मान है, जैन है, सिख है, क्या है, कोई फ़रक नहीं पड़ता है, हमें शुद्ध शाकाहरी खाना है, हम जागर खा लेते हैं, अब आप इंटरनाशनल लेयर लाइन्स में कहीं ट्रावल करते हैं, कोशर फूड, तो जू नहीं कुछना उचे समस्ता की बनाने वाला कौन है, ये करना जो ये कावड यात्रा पर पर प्रपोस कर रहे हैं, इसके पीछे मंशा है, economic boycott of Muslims को normalize करना, कैसे आर्थिक भहिशकार का सामानने करन करना है मुसल्मानों का, तो इस मंशा को तो हम कामयाब किसी के लिए नहीं ह होने देंगे, अब meat exporters हैं, बड़े बड़े चार पाच जो है, अलकबीर, कौन है मालिक, सबरवाल, Arabian exports, कौन है मालिक, कपूर, MKR frozen, कौन है मालिक, Mother Abbott, PML Industries, मालिक कौन है, बिंदरा साहब है, और एक homework भी दे दू, अलदुआ, पता लगाईएगा कि जब ये अलदुआ नाम की beef exporter company बनी थी, तो इसके मालिक कौन थे, ये homework में संख के विचारधारा वाले दोस्तों को दे रहा हूं, जिस तरह से, अगर हिंदू meat export करता है, तो रहती तो वो meat ही है न, या दालचावल बन जाती है, वो meat ही र जो लोग हैं, बिना सोचे समझे जब कुछ काम करते हैं, तो फस जाते हैं, पहली ही argument में धाराशाई हो जाते हैं, लेकिन जो शडियंत रिये लोग रच रहे हैं, हमारी आपकी जो एक तहजीब है, अब उस तहजीब में मुझे याद आता है, अली गंज लखनव में, वहा कारियां करते हैं, उस तहजीब पर ये हमला बोल रहे हैं, और ये हमला सिर्फ उस तहजीब पर नहीं बोल रहे हैं, हमारे आपके घरों में घुसकर तैय करेंगे कि कौन क्या खाएगा, किस से खरीदेगा, क्या कपड़े पहनेगा, किस भाशा में बोलेगा, इनको अपने घरों में घुसने से रोकिए, अगर इनको अपने घरों में घुसने से रोकना है, तो इस विचारधारों का अपने मोहले से दूर रखिए, अपनी जीवन से दूर रखिए, अपनी विधान सभाओं और लोग सभाओं से दूर रखिए, अपनी समाज से दूर रखिए, तभ ही हम अपने इस खुबसूरत हिंदुस्तान की तहजीब को बचा पाएंगे जय हिंग